नमस्कार एशेन 247 के इस ओपिसेल पेज में एक बार आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ मैं हूँ एल कुमार आज हम लोग विसेस कर हम लोग चर्चा करेंगे जहारखन पुलीस के संधर में तो यह आप देख सकते हो इसक्रीन पे जहारखन पुलीस की ओपिसेली नोटि निकल कर सामने आई है वो 5000 के आसपास निकल कर सामने आई है ओके तो चलिए हम लोग करमबद रूफ से हम लोग चर्चा करेंगे इस वीडियो के मायदम से और यहां आप देख सकते हो जहारखन आरक्षी परतियोगिता परिक्षा 23 के अगर बात करते हैं तो दो केटिगरी स दूसरा वैकलॉक ओके चलिए हम लोग आगे हम लोग बात करते हैं तो यहां आप देख सकते हो परिक्षा सूल्क आपको जो परिक्षा जो सूल्क आपको देना होगा 100 रूपिया केटेगरी की अगर बात करते हैं तो अबिसी वन अबिसी टू और जैनरल वर्ग के लिए 100 रूपिया रखी गई हैं और यहां आप देख सकते हो परिक्षा सूल्क में जो छूट मिलेगा एक स्टी वर्ग के लिए एक स्टी वर्ग के लिए यानि अनसुचित जन जाती अनसुचित जाती के लिए मात्र आपको 50 रूपिया पे करना होगा ओके चलिए हम लोग आगे ह विवरन कुछ इस परकार है यहां आप देख सकते हो इसको आपको समाजना बहुत जरूरी है ओवरल जो सीट निकल कर सामने आई है पाँच एर के आसपास जिसमें से नियमित यानि रेगुलर के अगर बात करें तो 3800 के आसपास सीट है ओके और यहां आप देख सकते हो रा पूरुस वर्ग के लिए 6 सीट महिला वर्ग के लिए 44 सीट निकल कर सामने आई है और यहां बात करते हैं स्ट की पूरुस में स्ट बिलकुल नहीं है महिला की अगर बात करें तो 21 सीट है और स्ट की सोरी स्ट की अगर बात करें तो यहां आप देख सकते हो बिलकुल सीट न लिए दो सीट है, ओके यहां से आपको समझ में आने चाहिए चलिए, फिर बात करते हैं खूटी जिलाःःःःःःःः zor जश्यासी निकल कर सामनी आई है और यहां आप देख सकते हो सिम डेगा के लिए 103 चलिए हम लोग आगे बात करते हैं गुमला के लिए और यहां आप देख सकते हो गुमला के लिए 12 तो यहां आप देख सकते हो कुछ इस परकर सीट निकल कर सामने आई है जिसमें से 452 सबसे अधिक सीट जो निकल कर आये है वो गिरिडी जिला से निकल कर सामने आई है ओके चलिए फिर हम बात करते हैं आगे और यहां आप देख सकते हो धनबाद से 337 पद है और यहां आप देख सकते हो 343 गृड़ी से सोरी देवघर से ओके देवघर से कितना है 343 तो चलिए इस परकार यहां आप देख सकते हो कुछ सीट इस परकार है चलिए हम लोग आगे हम लोग बात करते हैं यहाँ आप देख सकते हो बहत पुन विंदू आप यहाँ देख सकते हो कंडिका 3 तो नियमतम सक्षिनिक जोई गता 10 फास यानि मैं नतापराथ सक्षिनिक संस्थान से दस्वी उतिर्न अनिवारी है तो यहाँ से आप देख सकते हो चलिए हम लोग आगे हम लोग बात करते हैं चलिए एक और महत्पुन विंदू यहाँ आप देख सकते हो सारेरिक दक्षता यानि सरीर की सारेरिक माफ यहाँ आप देख सकते हो तो यहाँ आप देख सकते हो जैनरल के लिए और EWS के लिए जो उचाई की अगर बात करें तो यहाँ आप देख सकते हो नियुम्टम एक साट और सीना की अगर बात करें तो एक आसी और यहाँ आप देख सकते हो स्ट और स्ट के लिए नियुम्तम जो height है 155 और Sina की अगर बात करें तो 79 और यहां आप देख सकते हो OBC1, OBC2 के लिए height की अगर बात करें तो नियुम्तम 160 और Sina की अगर बात करें तो 81 ओके और यहां आप देख सकते हो महिला के लिए निम्दम जो हाइट है 148 और सीना की माप नहीं की जाएगी महिला वर्गे के लिए तो चलिए यहां से आप देख सकते हो चलिए आप बात करते हैं एज की तो यहां से आप देख सकते हो सबसे महत्पुन बिंदू अगर बात करें तो एज को लेकर हैं तो चलिए आप यहां देख सकते हो निम्दम उम्र की सीमा गन्ना है तो संदर्म तीथी 1823 और अधिकतम सीमा की अगर बात करें गन्ना की तो 182019 इसमें मैं साब तोर पे अगर बोले तो 182019 को अगर बात करें यानि अगर 182019 में अगर आपका 25 साल हो रहा है तो इस फर्म को आप भर सकते हो सिर्थ जेनरल की समय हम लोग बात कर रहे हैं फिर 17 साल जो है यह 18 पिश्रा बर्ग OBC 1, OBC 2 के लिए अगर आप 2019 में अगर 17 साल भी है ना तो इस फर्म को भर सकते हो यानि कूल मिला के अगर बात करें तो इसमें 4 बर्षों की छूट मिली है और यहां आप देख सकते हो महिला के लिए अनारक्षित कमजर वर्ग अइतियंद पिश्रा बर्ग अनसुचित 1, पिश्रा वर्ग 2 के लिए 28 बर्ष है महिला के लिए हम बात कर रहे हैं और यहां देख सकते हो SC-ST महिला के लिए 30 बर्ष और पुरुस के लिए भी संगला नए महिला के लिए 30 बर्ष तो इसमें भी आप बात करते हैं अनसुचित जाती के लिए तो इसमें भी 4 सा लेड हो जाएगा तो चलिए फिर से हम लोग बात करते हैं